C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का नौवां अध्याय। डिब्बे और स्केच। मिठाई का डिब्बा। पेज 126। रम्या मिठाई खरीदने गई। दुकानदार ने कटा हुआ मोटा कागज़ लिया और तुरंत उसका सुंदर सा डिब्बा बनाकर मिठाई को पैक कर दिया। इस चित्र पर विचार करो और अपना डिब्बा खुद बनाओ। पेज 201 पर दिए गए काटे जाने वाले पृष्ठ का उपयोग करो। देखें कितनी जल्दी तुम डिब्बा बना सकते हो। घर आकर रम्या ने डिब्बे में से मिठाई निकालकर खाली डिब्बे को पूरी तरह खोल दिया। उससे कुछ फालतू हिस्से हटा दिए, जिससे वह डिब्बा कुछ इस तरह लग रहा था। यहाँ एक डिब्बे का चित्र है। इस आकृति से डिब्बा बनता है और कौन सी आकृतियों से डिब्बा बन सकता है? उसने चार और आकृतियाँ बनाईं। Bindu वाली रेखाओं पर इन्हें मोड़ा जा सकता है। तुम्हें पता लगाना है कि इसमें से किस आकृति से मोड़ने पर डिब्बा बन सकता है। ए, बी, सी, डी। यह अध्याय ध्यान केंद्रित करता है ठोस या त्रिआयामी आकारों के दृश्यीकरण अर्थात विजुअलाइजेशन पर और उनको कैसे कागज़ अर्थात द्विआयामी पर दिखाया अर्थात निरूपित किया जा सकता है। यहाँ जो निरूपण अर्थात रिप्रेजेंटेशन लिए गए हैं वे हैं ऊपर जैसे नेट, नक्शे मकान के, आयाम दिखाने वाले चित्र। पेज 127। घन बनाना। अ, एक Vargakar कागज की मदद से बुधा घन बनाना चाहता है। वह जानता है कि घन की हर सतह वर्ग होती है। घन की कितनी सतह होती हैं? वह दो अलग-अलग आकृतियां बनाता है। यहाँ दो आकृतियां दी गई हैं। क्या ये दोनों आकृतियां मुड़ने पर एक घन बना सकती हैं? कम से कम एक और आकृति बनाओ जिसे मोड़कर एक घन बनाया जा सके। घन के हर सतह का कुल Kshetraphal क्या है? एक ऐसी आकृति बनाओ जिसे मोड़ने पर घन न बने। चर्चा करो कि तुम्हारे इर्द-गिर्द कौन सी चीजें घन की तरह लगती हैं। ऐसी कुछ वस्तुओं की सूची बनाओ। बिना ढक्कन का डिब्बा। पाठ तीन में तुमने पाँच वर्गों की एक पहेली के बारे में पढ़ा था। तुमने देखा था कि किस तरह पाँच वर्गों से बारह अलग-अलग आकृतियां बनी थीं। पृष्ठ छियालीस।
तुम इन आकृतियों को कागज़ पर ट्रेस करके काटो और मोड़ो तो कुछ आकृतियाँ एक बिना ढक्कन के खुले हुए डिब्बे में बदल जाएँगी। पेज 128। यहाँ कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। पहली आकृति एक डब्बा है। यहाँ एक लड़की खड़ी है और एक कुत्ता भी है। इसके अतिरिक्त अन्य आकृतियाँ हैं। ये आकृतियाँ वर्गों के माध्यम से बनी हैं। इन्हें अलग-अलग रंगों में समझाया गया है। मैं इन दोनों से खुले डिब्बे बना सकती हूँ, लेकिन मैं इनसे खुले डिब्बे नहीं बना सकती। आकृतियाँ बनाकर पता लगाओ कि पेज 46 की बाकी आठ आकृतियों में कौन सी हैं जिनको मोड़कर एक खुला डिब्बा बनाया जा सकता है। ऐसी आकृतियाँ और बनाओ जिनसे खुला डिब्बा नहीं बनाया जा सकता। डिब्बे और डिब्बे। सभी डिब्बे Ghan नहीं होते। यहाँ कुछ अलग-अलग तरह के डिब्बे दिए गए हैं। नीचे दी गई हर आकृति को उस डिब्बे से मिलाओ जो आकृति को मोड़कर बनेगा। यहाँ कुछ आकृतियाँ हैं। आकृतियों की मानसिक छवि बना पाना एक महत्वपूर्ण गणितीय योग्यता है। एक डिब्बा खुलने पर कैसा दिखेगा और किन आकृतियों को मोड़ने पर डिब्बा नहीं बनेगा, यह सोच पाने के लिए बच्चों को काफ़ी अभ्यास करवाना पड़ेगा। पेज एक सौ उनतीस। फर्श के नक्शे। यहाँ एक नक्शा दिया गया है। खिड़की, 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 दरवाज़ा, खिड़की। एक घर बनाने के लिए सबसे पहले फर्श का नक्शा बनाया जाता है। क्या तुमने कभी फर्श का नक्शा देखा है? यहाँ विभा के घर का फर्श का नक्शा दिया जा रहा है। इससे यह पता चलता है कि घर के दरवाजे और खिड़कियाँ कहाँ हैं। घर का सामने वाला हिस्सा कौन सा है? घर के सामने वाले हिस्से में कितनी खिड़कियाँ हैं? यहाँ घर के कुछ चित्र दिए गए हैं। ए, बी, सी, डी। घर के नक्शे को देखकर यह नहीं पता चलता है कि घर कैसा दिखता होगा या खिड़कियाँ कितनी ऊँची हैं, इसलिए हम चित्र बनाने का एक और तरीका अपनाते हैं जिसमें गहराई है, जिससे कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिखें। नीचे एक घर के चार गहरे चित्र हैं। क्या तुम बता सकते हो कि विभा का घर कौन सा है? बाकी तीन गहरे चित्र नक्शे से मेल क्यों नहीं खा रहे हैं? चर्चा करो। त्रिआयामी वस्तुओं के तीनों आयाम दिखाने वाले चित्र को गहरा चित्र नाम दिया गया है ताकि बच्चे गहराई अर्थात ऊंचाई या मोटाई दिखाने की ज़रूरत को समझ सकें। उन्हें नक्शों और गहरे चित्रों में अंतर स्पष्ट हो जाए, ऐसा प्रयत्न करें। पेज 130।
अभ्यास का समय। एक, नीचे दिए गए घर के फर्श के नक्शे पर विचार करो। इस घर के गहरे चित्र में दरवाजे और खिड़कियाँ बनाओ। खिड़की खिड़की, दरवाज़ा, खिड़की खिड़की। क्या कोई ऐसी खिड़की है जिसे तुम गहरे चित्र में नहीं दिखा पा रहे? उस पर नक्शे में निशान लगाओ। दो, अपने घर के फर्श का नक्शा बनाने की कोशिश करो। घन का एक गहरा चित्र। सुमित्रो और उसके दोस्तों ने घन का गहरा चित्र बनाया। उनके चित्र कुछ इस तरह थे। यहाँ घन के गहरे चित्र को समझाया गया है। ये चित्र अलग-अलग आकृतियों के माध्यम से समझाए गए हैं। इनमें वर्ग भी हैं, आयत भी हैं और कुछ अन्य प्रकार के पृष्ठ भी हैं। घन के ये चित्र A, B, C, D, E, F और जी के माध्यम से समझाए गए हैं। तुम्हें कौन सा चित्र ठीक लगता है? चर्चा करो। क्या तुम एफ आकृति में कुछ और लाइनें जोड़कर घन का गहरा चित्र बना सकते हो? पेज 131। पहेली। यहाँ एक डाइस को खोलकर समझाया गया है। इसके अलग-अलग पृष्ठों में अलग-अलग बिंदुओं की सहायता से इसकी व्याख्या की गई है। इस आकृति को मोड़कर एक घन बनाया गया। बने हुए घन के कौन से गहरे चित्र तुम्हें ठीक लगते हैं? घन को व्यवस्थित रूप से दिखाया गया है। ये आकृति क, ख, ग, घ और Ank के माध्यम से समझाया गया है। घन का चित्र बनाने का एक आसान तरीका। चंदा इस घन का गहरा चित्र बनाना चाहती है। वह चित्र कुछ इस तरह बनाती है। मैंने पिछली और अगली Satah दिखाने के लिए इस तरह दो वर्ग बनाए। मैंने वर्गों के कोनों को इस तरह जोड़ा कि घन का गहरा चित्र बन जाए। यहाँ एक लड़की है और कुछ आकृतियाँ हैं। इसी तरीके से इस डिब्बे का गहरा चित्र बनाओ। हालाँकि 3D वस्तुओं के 2D प्रस्तुतिकरण के कुछ परंपरागत तरीके हैं, पर छात्र स्वयं के अनुभव से ही 3D वस्तुओं की 2D प्रस्तुति को सीख पाएँगे। पेज 132। माचिस की डिब्बियों का खेल। नवीन, भास्कर और प्रतिज्ञा ने माचिस की डिब्बियों की मदद से यह पुल बनाया है। यहाँ तीन बच्चों के चित्र हैं और एक पुल का चित्र है जो कि माचिस की डिब्बियों से बना है। नवीन और प्रतिज्ञा ने इस पुल के चित्र बनाए। जहाँ पर मैं खड़ा था, वहाँ से मुझे पुल पर कुछ ऐसा दिखाई दिया। मुझे पुल कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। मेरे चित्र से पता चलता है कि पुल कितना ऊँचा और चौड़ा है। तुम्हारे चित्र को देखकर मैं अनुमान लगा सकता हूँ कि पुल कितना लंबा और ऊँचा है, लेकिन यह पता नहीं चलता कि कितना चौड़ा है।
पेज 133। अगर तुम पुल को ऊपर से देखो, यह कैसा दिखेगा? नीचे दिए गए चित्रों में से सही चित्र चुनो। क, ख। पुल के फोटो को देखकर पुल का गहरा चित्र बनाने की कोशिश करो। अभ्यास का समय। एक, इस पुल के चित्र बनाकर दिखाओ कि ऊपर से देखने पर यह कैसा दिखेगा, सामने से देखने पर यह कैसा दिखेगा, एक तरफ से देखने पर यह कैसा दिखेगा। दो, माचिस की डिब्बियों से एक मॉडल बनाओ जो इस तरह का दिखे, ऊपर से, सामने से, साइड से। अपनी कॉपी में इस मॉडल का गहरा चित्र बनाओ। तीन, यहाँ दिए गए मज़ेदार मॉडल को बनाने के लिए कितने घनों की ज़रूरत होगी? नीचे इस मॉडल के कुछ चित्र हैं। कौन सा चित्र यह दिखाता है कि मॉडल ऊपर से कैसा दिखता है? उस चित्र को टी से चिन्हित करो। जो चित्र मॉडल को एक तरफ से दिखाता है उसे एस से चिन्हित करो। यहाँ कुछ Ghan दिखाए गए हैं, ए, बी, सी, डी। इसी के साथ चौदह अध्यायों वाली इस पुस्तक का नवां अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाजी। तकनीकी नियंत्रण बैटलेंग लिंगदोह। तकनीकी सहायक विकास संघवान। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.